Hello everyone, as you all know, this is Niharika Tiwari. So guys, we are back with another video related to your series of business law और business regulatory framework. Right, so इस वीडियो में हम नेक्स्ट टॉपिक के साथ मूव ऑन करने वाले हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स चल रहे हैं जिनसे एग्जाम में क्वेश्चन आने ही आने हैं, सो ज़रूर इसको ध्यान से देखेंगे। प्लस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अभी नहीं किया है, बिकॉज लाइक करेंगे तो अगर आप शेयर भी नहीं करेंगे तो भी आगे जाएगी लोगों तक। सो प्लीज़ इतना मैं कर रही हूँ तो इतना आप करेंगे, वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे, कमेंट्स कर सकते हैं, अपने कमेंट्स दीजिए, बताइए क्या आपका फीडबैक है, ठीक है। और टेलीग्राम इंस्टाग्राम में ज्वाइन कर सकते हैं, Telegram group commerce group SWNT है, यहाँ पे आपको मिलेंगे इसके PDF notes, right. So without any further delay let's start this video. So now guys, in this video we are going to discuss the most most important topic, that is the types of contract. इससे पहले हमने कॉन्ट्रैक्ट्स क्या हैं वो डिस्कस किया, अब हम समझेंगे टाइप्स क्या हैं आपके कॉन्ट्रैक्ट के। सो Types Of a Contract को डिस्कस करते हैं। The Indian Contract Act 1872 recognizes various type of contract based on their nature. Nature के बेसिस पे बहुत सारे टाइप्स ऑफ कॉन्ट्रैक्ट उन्होंने बताए हैं। अब हम समझेंगे मेन टाइप्स ऑफ कॉन्ट्रैक्ट कौन है, कौन कौन से हैं इस अंडर के, इस एक्ट के अंडर, ठीक है। तो पहला है on the basis of enforceability. Enforceability के बेसिस पे कॉन्ट्रैक्ट होंगे, मतलब कि कैसे ये इन्फोर्सेबल है, अगर इन्फोर्सेबल है तो उसके बेसिस पे लागू हो पा रहे हैं, तो लागू करने के बेसिस पे हम इनको क्लासिफाई करेंगे। पहला है valid contract. वैलिड कहते नहीं कि वैलिड है, आ, आपने सुना होगा, ये टर्मिनोलॉजी तो सुनी होगी ना, कहते हैं हाँ बिल्कुल वैलिड है, मतलब कि बिल्कुल सही है, वैलिड है, लीगली आप उसको क्या कर रहे हैं, एक्सेप्टेंस दे रहे हैं, ठीक है। A valid contract is an agreement enforceable by law. एक ऐसी एग्रीमेंट जो लॉ के थ्रू क्या है, इन्फोर्सेबल है। हमने पढ़ा था ना, agreement enforceable by law is what, is contract. And contract भी कैसा, वैलिड। वैलिड कब होगा, जब लॉ भी उसको क्या कर देगी, बिल्कुल रजामंदी दे देगी, हाँ बिल्कुल सही है, इन्फोर्स करो। An agreement becomes enforceable by law when all the essential element of a valid contract. इससे पहले वाले पार्ट में essential element of a valid contract पढ़े थे ना, कि एक valid contract, एक कॉन्ट्रैक्ट को वैलिड बनाने के लिए कौन कौन सी चीजें हैं जो उसमें होनी चाहिए, आपने पढ़े थे, बहुत सारी चीजें पढ़ी थी, लॉफुल कंसिडरेशन पढ़ा था, ऑफर एंड एक्सेप्टेंस पढ़ा था, ठीक है, ये सारी चीजें पढ़ी थी ना आपने। तो वो सारी चीजें अगर एक कॉन्ट्रैक्ट में है तो वो कॉन्ट्रैक्ट क्या होगा, वैलिड होगा। इसका मतलब वो कॉन्ट्रैक्ट लॉ के थ्रू, लॉ के द्वारा क्या होगा, इनफोर्सेबल होगा, ठीक है। सो ये हो गया आपका कि valid contract क्या होता है। The contract that is enforceable by law is called a valid contract, and a valid contract is one in which all the essential elements that make it a valid are available और आर प्रेजेंट, ठीक है। तो ये क्लियर हुआ आपको। नेक्स्ट है voidable contract. वॉइडेबल, ये आप नीचे पढ़ रहे हो वॉइड, ये पढ़ रहे हो वॉइडेबल, ठीक है। तो इसको देखो कि मतलब क्या है। An agreement which is enforceable by law at the option of one or more of the parties but not at the option of one or more of the other is a voidable contract. काफी कंफ्यूजिंग लगा होगा आपको।
कि इसमें मैंने ये क्या बोल दिया कि मतलब एक बार मैं बोली हूँ इनके ऊपर, एक बार मैं बोली हूँ उनके ऊपर, तो ये आपने समझना है यहाँ पे कि इसका मतलब क्या है। इसका मतलब क्या है कि the contract is valid and can be legally enforce, मतलब इन्फोर्सेबल बाय लॉ है, मतलब कि एक ऐसी एग्रीमेंट जो इन्फोर्सेबल बाय लॉ, लॉ उसको इन्फोर्स करेगा, लॉ उसको क्या करेगा, इन्फोर्स करेगा। कब, कब ये है at the option of one और मोर ऑफ द, मतलब कि अगर जो दूसरी पार्टी है या पार्टीज हैं उनके पास इसमें क्या होता है, चॉइस नहीं होती या ऑप्शन नहीं होता कि वो कॉन्ट्रैक्ट को क्या करे, वॉइड करे। इनका मतलब ये हुआ कि जो राइट है एक कॉन्ट्रैक्ट को इन्फोर्स करने का या वॉइड बताने का कि कॉन्ट्रैक्ट वॉइड है, हम उसको इनवैलिड डिक्लेयर कर रहे हैं या हम उसको वैलिड करके इन्फोर्स कर रहे हैं, वो दोनों पार्टीज जो इस पूरे कॉन्ट्रैक्ट में शामिल हैं वो दोनों का डिसीजन नहीं हो सकता। इसमें दोनों लोग नहीं डिसाइड करेंगे कि हम कॉन्ट्रैक्ट को इन्फोर्स करेंगे या हम वॉइड करेंगे। ये एक पार्टी के हाथ में होता है, ये सेलेक्टिव होता है। मतलब कि क्या है कि जो voidable contract है ना आपका, वो तभी वैलिड होता है जब तक जो दूसरी पार्टी है, ठीक है, जिसके पास ये ऑप्शन है कि वो उसको वॉइड कर सकती है या उसको इन्फोर्स कर सकती है, अगर वो चूज करे ये करना तो, मतलब ऑप्शन दूसरे के पास है। जैसे कि मान लो पार्टी ए है, उसने पार्टी बी के साथ क्या है, कॉन्ट्रैक्ट किया है, तो पार्टी बी को मान लो पहले जैसे ये कॉन्ट्रैक्ट जो होते हैं ना वो पहले कोर्ट ने वैलिड कर, डिक्लेयर कर दिए होते हैं, बट जब कोर्ट फर्दर उसको और वेरीफाई कर रहा होता है तब वो पाता है कि इसमें कुछ ऐसी चीज़ें करी गई हैं जिससे दूसरी पार्टी, मान लो पार्टी बी का क्या है, नुकसान हो रहा है, उसको कुछ टर्मिनोलॉजी में मिस इंटरप्रेट किया गया, उसको कुछ छुपाया गया, उसके साथ कुछ फ्रॉड किया जाता है, तो वो पार्टी बी के सामने ये चीज़ें रखता है कि आपके साथ ये ये चीज़ें हुई हैं। अब पार्टी बी को वो एक रेमेडी के रूप में एक ऑप्शन देता है कि भाई तुम एक काम करो, या तो इसको, इस कॉन्ट्रैक्ट को वॉइड डिक्लेयर कर दो क्योंकि तुम्हें ये चीज़ें नहीं बताई गई हैं, या तो तुम, अब तुमको बता दिया गया है तो या तो तुम, अगर तुम्हें लगता है तो तुम इसको इन्फोर्स करा दो, ठीक है। तो ये जो चॉइस है ना कि इन्फोर्स कराना है या इसको हमें वॉइड कराना है, ये किसके पास है, ये दूसरी पार्टी के पास है जिसके साथ क्या हुआ है, ये धोखा हुआ है, ठीक है। तो ये डिपेंड करता है भाई उस पार्टी पे कि वो ये कराना चाहता है या नहीं, ठीक है। तो ये ऐसे कॉन्ट्रैक्ट होते हैं जहां पे लॉ अलाउ करता है एक या एक से ज़्यादा पार्टी जो भी है भाई जिनके साथ भी चीज़ें हुई हैं कि वो उस कॉन्ट्रैक्ट को या तो इन्फोर्स कर दे या तो उसको वॉइड कर दे। इसलिए कहते हैं वॉइडेबल, मतलब वॉइड हो सकते हैं कि भाई इनको वॉइड डिक्लेयर कर दिया जाए, इनवैलिड डिक्लेयर कर दिया जाए। क्यों? क्योंकि दूसरी पार्टी जिसके साथ ये चीज़ हुई उसको ये ऑप्शन कोर्ट ने दिया है कि भाई तुम चाहो तो तुम ये कर दो, मतलब वॉइड कर दो, तुम चाहो तो इसको इन्फोर्स कर दो। भाई वॉइड भी हो सकते हैं, इसलिए एक संभावना, इसलिए हम इन्हें कहते हैं voidable contract, ठीक है। तो ये समझ में आया होगा आपको कि voidable contract एक ऐसे कॉन्ट्रैक्ट होते हैं जो एक ऑप्शन देते हैं दूसरी पार्टी को जिसके साथ भी धोखा हुआ है या जिसके साथ धोखा क्या कहें, जिसके साथ बातें थोड़ी मिस इंटरप्रेट की गई हैं या एरर था कॉन्ट्रैक्ट में, भाई कोर्ट, कोर्ट ने दोबारा रिव्यू किया तो उसने देखा भाई कोई एरर है जिसके लिए पार्टी जो, जो भी पार्टी है, ठीक है, उसके इंटरेस्ट को हार्म हो रहा है, तो उसको एक ऑप्शन दिया उसको रेमेडी के थ्रू पे कि आप बताओ इसको, इसको वॉइड डिक्लेयर करना है, इलीगल कर देना है, बिल्कुल नन कर देना है, या आप बताओ कि हम इसको इन्फोर्स करें। ठीक है, तो ये आप समझ गए voidable contract क्या है, इट इज void contract. ठीक है, void contract के बारे में अगर आप देखेंगे तो void contract क्या होता है, void contract is one that is fundamentally flawed and lack legal validity. मतलब इसमें लीगल वैलिडिटी नहीं है, मतलब एक कॉन्ट्रैक्ट को लीगल बनाने के लिए जो जो चीजें हैं वो चीजें इसमें नहीं होती हैं, इसलिए हम इस कॉन्ट्रैक्ट को क्या करेंगे, कहेंगे void. Right from the moment it is created, मतलब जब आप उसको बना रहे हैं, जिस मोमेंट से ही उसको आपने बनाना शुरू किया है तभी से वो क्या कर रही है, लीगली इनवैलिड है, लीगली वो चीज़ों को कंसीडर नहीं कर रही है जो चीज़ होनी चाहिए कॉन्ट्रैक्ट को वैलिड बनाने के लिए, और इसीलिए हम क्या करेंगे, इसको इन्फोर्स नहीं करा सकते लॉ के थ्रू। मतलब हो सकता है भाई आपने जो भी कॉन्ट्रैक्ट किया उसमें ऐसी चीज़ें के लिए आपने कॉन्ट्रैक्ट किया हो जो क्या है इलीगल चीज़ें हैं, तो वो स्टार्टिंग से ही वॉइड हो गया आपका। जैसे मान लो ऑब्जेक्टिव था कि हम क्या करेंगे, स्मगलिंग करेंगे, तो भाई राइट फ्रॉम दैट वो क्या है आपका वॉइड है, स्टार्टिंग से ही वो आपका इनवैलिड है, इलीगल है, इसलिए हम कहेंगे कॉन्ट्रैक्ट वॉइड है और भाई लॉ के तहत ये क्या होगा, इन्फोर्स नहीं हो पाएगा। तो ये याद रखना। दूसरा है वॉइड एग्रीमेंट क्या होती है, एक ऐसी एग्रीमेंट जो लॉ के थ्रू इन्फोर्स ना हो पाए उससे हम कहेंगे वॉइड। तो thus a void agreement does not give rise to any legal consequences and is void ab initio, मतलब कि ये स्टार्टिंग से ही वॉइड है जो भी आपकी एग्रीमेंट है, क्योंकि वो लीगल कॉन्सिक्वेंसेस, लीगल कॉन्सिक्वेंसेस को जन्म नहीं दे सकती। वाई? बिकॉज उसमें ऐसी चीजें हैं उस एग्रीमेंट जो आप कर रहे हैं जो इलीगल है, ठीक है, इसलिए वो क्या है, वॉइड है, वो लॉ के थ्रू इन्फोर्स नहीं हो सकती। तो कोई भी एग्रीमेंट या कोई भी कॉन्ट्रैक्ट जो लॉ के थ्रू इन्फोर्सेबल ना हो वो हम क्या कहेंगे, उसको वॉइड कहेंगे, चाहे वो एग्रीमेंट हो चाहे वो कॉन्ट्रैक्ट हो। ठीक है, तो ये हो गया आपका। तो ये जो void contract होते हैं ना वो लॉ की नजरों में स्टार्टिंग से ही एग्जिस्ट नहीं करे, इनका कोई अस्तित्व ही नहीं होता है, ये पहले से ही डिक्लेयर है कि ये वॉइड है। ठीक है, तो ये हो गया। Next is unenforceable contract. Unenforceable contract क्या है, which is valid in it but it is not capable of being enforce. ये अपने में क्या है, वैलिड है, जैसे वो तो क्या, वो था क्या, वो वैलिड ही नहीं था, ठीक है, वो स्टार्टिंग से ही वॉइड है, वो स्टार्टिंग से ही आपका अनलॉफुल एक्टिविटीज को लेके है, इसलिए वो स्टार्टिंग से ही लॉ की नजरों में बिल्कुल खारिज है। लेकिन अनइनफोर्सेबल कॉन्ट्रैक्ट क्या होते हैं, ये वैलिड होते हैं, अपने आप में वैलिड है, लीगल एलिमेंट कंसीडर कर रहे हैं, बट ये एनफोर्स्ड क्यों नहीं हो पा रहे हैं कोर्ट से, क्योंकि इसमें कुछ टेक्निकल डिफेक्ट आ गया। जैसे कि मान लो कोई आपने कॉन्ट्रैक्ट किया जिसमें आपने ओरली कर लिया लेकिन वो राइटिंग में होना चाहिए था, तो उसके रिटर्न रिकॉर्ड नहीं है, इसलिए आप उस कॉन्ट्रैक्ट को इन्फोर्स नहीं कर पा रहे लॉ के थ्रू, या रजिस्ट्रेशन जरूरी था उस कॉन्ट्रैक्ट के लिए जो आपने नहीं कराया।
इसलिए वो कॉन्ट्रैक्ट इन्फोर्सेबल नहीं है, या स्टैम्प की जरूरत थी वो आपने नहीं लगवाया है, ठीक है। सो ये सब जो टेक्निकल एरर है या डिफेक्ट है, इन सब की वजह से कॉन्ट्रैक्ट क्या हो जाता है, वैलिड होने के बावजूद भी लॉ के थ्रू इन्फोर्स नहीं करा सकते, ठीक है। इलीगल और अनलॉफुल कॉन्ट्रैक्ट तो बिल्कुल क्लियर होगा आपको, ऐसा कॉन्ट्रैक्ट जो इलीगल है या अनलॉफुल, मतलब agreement which is expressly and and impliedly prohibited और फॉरबिडन बाय लॉ, मतलब एक ऐसी एग्रीमेंट आपने की है जो या तो लॉ खुल के एक्सप्रेस करके, मतलब लॉ नहीं, मतलब एग्रीमेंट जो है वो खुल के एक्सप्रेस करके बता रही है कि हम ऐसी एक्टिविटीज कर रहे हैं जो अनलॉफुल है, या छुपा हुआ है उस कॉन्ट्रैक्ट के अंदर कि वो इलीगल एक्टिविटीज में इन्वॉल्व हो रही है इस कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू, तो वो लॉ क्या करेगा, फॉरबिड कर देगा, वो इसको वॉइड डिक्लेयर कर देगा, इन्फोर्स नहीं करेगा, वो इनवैलिड हो जाएगा लॉ से, लॉ की नज़रों में स्टार्टिंग से ही, जब से वो बन रहा है तब से ही वो खारिज है। मतलब मान लो कोई ऐसी एग्रीमेंट किया जिसमें आपने एक्सप्रेस कर दिया कि हम लोग ने ये जो एग्रीमेंट कर रहे हैं वो उसमें हम इलीगल प्रोडक्ट्स को बेचेंगे, तो भाई वो तो स्टार्टिंग से ही वॉइड है लॉ की नज़रों में तो। या फिर आपने ऐसा बोला नहीं, एग्रीमेंट में कहीं लिखा नहीं है रिटर्न में, या बोला नहीं गया बट वो छुपा हुआ है, मतलब आपके एक्ट और बिहेवियर से ही पता चल जा रहा है कि आप कुछ गलत कर रहे हो। मतलब आपने कोई एग्रीमेंट करी है जिसमें आप ये एक्टिविटीज कर रहे हो सामने, जिसमें आप सामान को चोरी कर रहे हो, तो भले आपने एग्रीमेंट में लिखा नहीं है कि हम चोरी करेंगे, बट आप वो कर रहे हो, ठीक है, उस प्रॉमिस के तहत, उस एग्रीमेंट के तहत, तो वो क्या है, वॉइड है, वो स्टार्टिंग से ही क्या है, इनवैलिड है, ठीक है। लॉ की नज़रों में तो भाई वो एग्जिस्ट ही नहीं करता स्टार्टिंग। नेक्स्ट है on the basis of creation. Creation के बेसिस पे आएगा express contract, implied contract, constructive और quasi contact. तो एक्सप्रेस कॉन्ट्रैक्ट क्या है, ऐसा कॉन्ट्रैक्ट जो एक्सप्रेस कर रहा है कि उसमें आपको करना क्या है, टर्म्स एंड कंडीशन जब एक कॉन्ट्रैक्ट की बिल्कुल ओरल या रिटन फॉर्म में बिल्कुल डिक्लेयर रहती है, ठीक है, वो होता है एक्सप्रेस कॉन्ट्रैक्ट, मतलब एक्सप्रेस कर रहा है कॉन्ट्रैक्ट में कि करना क्या है। It is one in which parties make oral written declaration of the terms and condition of the contract. भाई क्या करना है, जैसे कि मान लो एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया जिसमें आपने एक दूसरी पार्टी ए जो है पार्टी बी को गुड सेल कर रही है, उसमें उसने टर्मोलॉजी क्लियर कर रही है, हम जो है वो आपको ये क्वांटिटी सेल कर दे रहे हैं, ठीक है, इसका प्राइस ये है, और सामने वाला कह रहा है ठीक है हम इतना इतना प्राइस जो है वो आपको पे करेंगे, तो बिल्कुल क्लियर है टर्म्स एंड कंडीशन, बिल्कुल आपने ओरली रिटर्न क्या किया उसको एक्सप्रेस कर दिया। इंप्लाइड कॉन्ट्रैक्ट क्या है, जो आपने एक्सप्रेस नहीं किया है लेकिन आपके एक्शन से, आपके एक्ट से ये पता चलता है कि वो कॉन्ट्रैक्ट एग्जिस्ट करता है, ठीक है, मतलब वो छुपा हुआ कॉन्ट्रैक्ट है। It is one in which evidence of the contract is gathered from the act and conduct. यहाँ पे जो एविडेंस है कि कॉन्ट्रैक्ट है आपके बीच में, वो कैसे गैदर किया जाएगा, वो आपके एक्ट या बिहेवियर से पता चल जाता है कि आप लोग कॉन्ट्रैक्ट में हो, आप लोगों ने एग्रीमेंट किया है बिना कहे या बिना बोले। जैसे कि आप किसी रेस्टोरेंट जाते हो, ठीक है, रेस्टोरेंट में जाके आप कुछ खाना ऑर्डर करते हो, ठीक है, वो आपको मेन्यू ऑफर करते हैं, फिर आप क्या करते हो, उसे एक्सेप्ट करते हो और आप कुछ खाना ऑर्डर करते हो एंड देन आप जब जाते हो तो आप उनको पे करके जाते हो। तो ये क्या है, इंप्लाइड कॉन्ट्रैक्ट है। आप लोगों के बीच में ये एग्रीमेंट है कि मैं आऊँगा, मैं खाऊँगा तो फिर मैं वहाँ पे पेमेंट भी करूँगा, और अगर वो आप पेमेंट नहीं करोगे तो फिर वो आपके अगेंस्ट लीगल एक्शन ले सकते हैं। तो ये जो भी कॉन्ट्रैक्ट है जो हम अपनी लाइफ में भी करते हैं, डेली लाइफ में भी कहीं भी जाते हैं, कैफे में बैठते हैं, पेमेंट करते हैं, तो भाई वो भी एक एग्रीमेंट ही है, वो भी एक कॉन्ट्रैक्ट ही है जो आपको करना पड़ेगा। अगर आप वहाँ आए हो, खाए हो तो पैसा देना होगा, अदरवाइज वो आपको लीगल एक्शन ले सकता है आपके अगेंस्ट। तो वो क्या है, इंप्लाइड कॉन्ट्रैक्ट। आपने कहीं लिख के नहीं दिया, आपने कहीं बोला नहीं है, बट आप वो कर रहे हो। नेक्स्ट इज कंस्ट्रक्टिव और quasi contract. It is not a contract made intentionally by the parties by exchange of promise, it is a contract imposed by the law. ये एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट होता है जो पार्टीज अप, अपनी इच्छा से एक दूसरे के साथ नहीं करती हैं, नहीं कहती हम ये करेंगे तुम ये करना। ये कॉन्ट्रैक्ट होता है जो आपके ऊपर लॉ थोपता है, मतलब कि the basis of this contract is that no can be allowed, no one can be allowed to enrich himself at the cost of the other. मतलब ये कॉन्ट्रैक्ट के तहत ये कहता है कि कोई भी पर्सन नहीं अलाउड है कि वो अपने आप को फायदा पहुंचा ले दूसरे के नुकसान पे। मतलब कि जैसे मान लो कल के कल को आपके घर में क्या हुआ, किसी ने फूड डिलीवर कर दिया और आपको पता था वो आपने ऑर्डर नहीं किया था, बट आप गए और आपने क्या कर लिया, एक्सेप्ट कर लिया, बल्कि आप देख रहे हो किसी और का एड्रेस है, मान लो पड़ोसी का ही एड्रेस है, देन भी आप सोच रहे हो छोड़ो यार लॉ में दो, ठीक है। तो ये क्या हुआ, इस कॉन्ट्रैक्ट के तहत जो quasi contact, कंस्ट्रक्टिव कॉन्ट्रैक्ट, इस कॉन्ट्रैक्ट के तहत आप पे लीगल एक्शन हो सकता है। वाई? क्योंकि ये कॉन्ट्रैक्ट ये कहता है कि आप किसी और के कॉस्ट पे, किसी और के एक्सपेंस पे अपने आप को अनफेयर फायदा, अनजस्टेड फायदा नहीं दे सकते हो, ठीक है। तो ये है एक टाइप का कॉन्ट्रैक्ट, ये आप याद रखना, it is not a contract जो आप अपनी इच्छा से नहीं करते हो, लेकिन ये लॉ के थ्रू आपके ऊपर इम्पोज किया जाए। भाई चाहती है सरकार कि इस तरीके के लॉ हो ताकि आप फेयर चीज़ें करो अपनी लाइफ में, ठीक है, अच्छे से एक दूसरे का नुकसान पहुंचा के तो अपना फ़ायदा मत सोचो। तो ये थोड़ा सा ये याद रखना। Next is on the basis of execution. Execution के बेसिस पे कि एग्जीक्यूट हुआ या नहीं हुआ उसके बेसिस पे देखो, पहला है एग्जीक्यूटेड कॉन्ट्रैक्ट, जो एग्जीक्यूट हो गया, मतलब कि when both the parties to a contract have completely perform their share of obligation and nothing remains to be done by either party under the contract. मतलब कॉन्ट्रैक्ट में जो था कि हम ये करेंगे आप वो करो, लाइक मैंने आपको कहा था मैं आपको बाइसाइकिल भेजूंगी, आपने कहा था मैं दो हज़ार रुपये दूंगी, तो आपने क्या किया, हम लोगों ने वो परफॉर्म कर लिया, आपने मुझे दो हज़ार दे दिए, मैंने आपको बाइसाइकिल दे दिया, अब कुछ बचा नहीं उसमें करने को, तो ये क्या है, एग्जीक्यूटेड। नेक्स्ट इज एग्जीक्यूटरी, मतलब when either parties have still to perform their share of obligation in to और there remains something to be done under the contract on both side. मतलब कि जब ये जो कॉन्ट्रैक्ट है, जो भी परफॉर्मेंस थी, जो भी हमें करना था उस कॉन्ट्रैक्ट के तहत, वो अभी बाकी है करना, वो हमने नहीं किया है, ठीक है, तो बचा हुआ है, वो ऑब्लिगेशन निभाना बचा हुआ है, कुछ बचा है जो हमें दोनों को एक एक दूसरे जो हमने कॉन्ट्रैक्ट में एग्रीमेंट की थी वो हमें अभी भी करना है, तो अभी भी एग्जीक्यूट नहीं हुआ है, एग्जीक्यूटरी है, ठीक है। तो next is on the basis of performance in relation to parties, ये लास्ट है कि पार्टीज के साथ कैसा रिलेशन है उसकी परफॉर्मेंस के बेसिस पे। पहला है यूनिलेटरल, दूसरा है बायलेटरल। यूनिलेटरल क्या होता है, when one party has to perform his obligation and the other party has performed his obligation at the time of formation of the contract और before it, this is why it is called one sided contract. ये वन साइडेड कॉन्ट्रैक्ट है, मतलब एक पार्टी प्रॉमिस करती है कि हम ये करेंगे, ठीक है, दूसरी पार्टी से, और दूसरी पार्टी के ऊपर मतलब ये ऑब्लिगेशन है कि वो कर भी सकती है इन रिटर्न कुछ या नहीं भी कर सकती है, ठीक है। ऐसे कोई ऑब्लिगेशन नहीं कि आपको जो भी सामने वाला कह रहा है उसकी रिटर्न में आपको कुछ करना ही करना है, ठीक है। तो ये वाला कॉन्ट्रैक्ट क्या हो गया, ये हो गया यूनिलेटरल कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है। जब एक पार्टी की ऑब्लिगेशन है कि वो क्या करेगी, करेगी, मतलब यूनिलेटरल पार्टी में, यूनिलेटरल कॉन्ट्रैक्ट में क्या होता है, एक पार्टी प्रॉमिस करती है कि हम ये काम करेंगे और दूसरी पार्टी जो है वो ओनली तभी उसके वो ऑब्लिगेशन है कि वो अपना पार्ट ऑफ कॉन्ट्रैक्ट करे जब उसको लग रहा है कि उसे करना चाहिए तो, और अगर उसने अपना पार्ट ऑफ चीजें कर दी तो कॉन्ट्रैक्ट क्या हो गया, फुलफिल्ड हो जाएगा। जैसे कि आपने मान लो एक रिवॉर्ड रखा कि आपका कोई आइटम लॉस हो गया था, आपने उसके लिए रिवॉर्ड ऑफर किया कि जो मेरा आइटम जो है वो खोया है उसको लेके आएगा, मैं उसको क्या दूंगा, रिवॉर्ड दूंगा। और दूसरा पर्सन जो, ठीक है, जो लाना चाहता है, जो ढूंढना चाहता है, उसने उसको ढूंढ लिया। अब ये उसके ऊपर है कि वो आपसे रिवॉर्ड क्लेम करता है या नहीं करता है। अगर उसने रिवॉर्ड क्लेम कर लिया तो जो कॉन्ट्रैक्ट है वो फुलफिल हो जाएगा, जो आपने कहा था कि हाँ मैं ये करूंगा, मैं दूंगा रिवॉर्ड, तो फिर वो आपके जो भी प्रॉमिस था वो फुलफिल हो जाएगा। तो ये यूनिलेटरल है, मतलब कि एक साइड से ही है, एक साइड का ही प्रॉमिस है कि हम ये चीज़ करेंगे, दूसरे साइड से दूसरे के ऊपर है कि वो करना चाहता है या नहीं करना चाहता है, वो कोई प्रॉमिस नहीं करके बैठा है आपसे। बायलेटरल में क्या दोनों पार्टीज एक दूसरे को प्रॉमिस करती हैं कि हम जो है वो चीज़ें करेंगे, हम एक, एक दूसरे के प्रॉमिस जो एक दूसरे को किया है वो फुलफिल करेंगे, ठीक है। यहाँ पे दोनों पार्टीज का एक्सचेंज है म्यूचुअल प्रॉमिस का, तो ये है, ठीक है। जैसे कि आपने कहा कि मैं आपको गुड सेल करूंगा, आप मुझे प्रॉमिस किए हैं कि आप पैसे पे करेंगे, तो दोनों पार्टीज के ऑब्लिगेशन तब तक नहीं फुलफिल होंगे जब तक हम लोग एक दूसरे की चीज़ें करना दें, अब मैं आप पैसे ना दे दें और गुड्स ना दे दें, तो जब ये हो जाएगा तब ये कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा बायलेटरल। मतलब यहाँ पे दोनों साइड से प्रॉमिस है, वहाँ पे एक साइड से प्रॉमिस है कि हम ये करेंगे, दूसरा आप करना चाहता नहीं करना चाहते उसके ऊपर है, ठीक है। तो ये है आपका यूनिलेटरल और बायलेटरल, तो हमने ये डिस्कस किया। आई होप आप समझ पाए हैं। स्टिल कोई भी डाउट है सो उसे कमेंट सेक्शन में पूछेंगे। और जो बायलेटरल होता है वो एग्जीक्यूटिव कॉन्ट्रैक्ट के सिमिलर होता है, ये लाइन भी देख लेना क्यों ये सिमिलर होता है एग्जीक्यूटिव कॉन्ट्रैक्ट के, क्योंकि एग्जीक्यूटिव में भी होता है ना कि अभी तक एग्जीक्यूट नहीं हुआ है, ठीक है, एग्जीक्यूट करना बाकी है। वही है कि बायलेटरल में हमने प्रॉमिस किया कि हम ये करेंगे वो करेंगे एक दूसरे को, और जब तक नहीं कर देते तब तक वो कॉन्ट्रैक्ट पूरा नहीं हो जाता, ठीक है। तो एग्जीक्यूटिव कॉन्ट्रैक्ट के सिमिलर। सो गाइज, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है then please press like button and subscribe to my channel and share this all series with your friends. Thank you.